Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ relative scales के बारे में। So let's get started. So guys, इस वीडियो से पहले मैं तीन वीडियोस बना चुका हूँ music theory के ऊपर ही। अगर आपने चेकआउट नहीं करी है सो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तीनों वीडियो का लिंक, जाके चेक कर सकते हो, अच्छी नॉलेज मिल जाएगी। एंड अगर आपने ऑलरेडी चेक करा हुआ है सो अब इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। सो, आज वाला जो वीडियो है यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ relative scales के बारे में। जैसे कि लास्ट मैंने वीडियो में आपको बताया था जो Circle of 5th था वहां पे हमने मेजर कॉर्ड्स लिए थे सारे, लेकिन अब आपके मन में डाउट है कि माइनर कॉर्ड्स कहाँ लगाएंगे। सो, आज मैं आपको बताऊंगा कि उन्हीं का relative scale, अगर एक कोई भी मेजर स्केल है उसका relative minor scale क्या है। मतलब सिंपल कर देते हैं कि अगर एक जो मेजर स्केल है चाहे वो कोई भी हो उसमें जो नोट्स आ रहे हैं सेम वैसा ही एक minor scale भी होता है जिसमें वो सेम नोट्स आ रहे होते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होगे ना, कोई टेंशन नहीं है। मैंने ऑलरेडी जो है चीट शीट बनाई थी एंड जो मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, पहले डाउनलोड करिए तो ठीक है। अब एक लिंक वहां पे और ऐड हो गया है जहां से आप relative scales की जो चीट शीट है उसको डाउनलोड कर सकते हो। सो, इस टाइप की चीट शीट होगी, वहां से आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो फ्री में। फिर से जाना लिंक पे एंड वो चीट शीट डाउनलोड कर लेना। अब आप शायद कंफ्यूज कुछ ज्यादा हो गए हो, सो विदाउट वेस्टिंग टाइम सीधा चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे एंड वहां पे मैं आपको बताता हूँ relative scales के बारे में।
सो गाइज, लास्ट वीडियो में मैंने आपको Circle of 5th के बारे में बताया था एंड ये सेम स्क्रीन आपने मेरी लास्ट वीडियो में देखी थी, जिसमें राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हो Circle of 5th बना है एंड लेफ्ट हैंड साइड पे मेजर scales हैं हमारे पास। एंड वहाँ पे मैंने आपको बताया था मेजर स्केल में जो भी फिफ्थ नोट आता है वो हमारा Circle of 5th में काउंट होता है। जैसा कि सी में आप देख सकते हैं तो सी का मेजर स्केल में अगर हम फिफ्थ नोट देखेंगे तो वो आता है जी। सो यहाँ पे जी, इसी टाइप से ये आगे सर्कल कंटिन्यू होता है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों के मन में डाउट्स थे कि minor scale निकालना है तो कैसे हम करेंगे, ये जो Circle of 5th है इसको अगर हम माइनर से रिलेट करेंगे तो कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कहीं, कहीं भी मैंने minor scale के बारे में नहीं बताया था। सो, बहुत सिंपल है, आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो मेजर स्केल है ये वैसे जो पीडीएफ है ये आप डाउनलोड कर सकते हो फ्री में, चीट शीट ये आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्थ नोट हमने लिया था, लेकिन अगर हम देखें सिक्स्थ नोट यहाँ पे, सो ये आप देख सकते हो कुछ हाईलाइटेड है। सो, हर स्केल का एक रिलेटिव होता है, मेजर स्केल का एक relative minor होता है। मतलब जितने भी नोट्स, फॉर एग्जांपल जैसे ये सी मेजर है तो इसके स्केल में जितने भी नोट्स आ रहे हैं ना एक minor scale भी होगा जिसमें ये सारे नोट्स आते हैं। आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए हो ना, कोई नहीं, कंफ्यूजन दूर करते हैं आपका। सो, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक बारी ये जो मेजर स्केल है मैं minor scale का चीट शीट ओपन करता हूँ। सो, यहाँ पे है माइनर, आप ये देख सकते हो। एक बारी मैं फिर से आपको मेजर पे लेके चलता हूँ एंड आप यहाँ पे देखो सी मैं आपको बता रहा हूँ, आपको ये समझने में काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा इसलिए सी से। सो, यहाँ पे क्या आता है हमारे पास, D E F G A B C. अब यहाँ पे इसका सिक्स नोट है ए, तो ए माइनर अब हम देखते हैं, minor scale पे गए एंड यहाँ पे अब हम देखते हैं ए माइनर, तो ए माइनर हमारा ये रहा। इसके नोट्स देखेंगे B C D E F G A, तो आप देख सकते हो सेम नोट्स हैं। मैं अगेन कोई और स्केल ले लेता हूँ, यहाँ पे हम एफ ले लेते हैं। सो एफ मेजर में हमारे पास जो नोट्स आते हैं वो आते हैं G A A sharp C D E F. अब सिक्स नोट इसका है डी, तो अब हम डी माइनर देखते हैं। ये सारे के सारे सेम नोट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। सो एक बारी फिर से G A A sharp C D E F, minor पे चलते हैं और ए माइनर देखते हैं। सॉरी, यहाँ पे था डी, तो डी माइनर देखेंगे हम। सो ये रहा D minor, E F G A A sharp C D. Notes आगे पीछे हो सकते हैं लेकिन नोट्स हमेशा सेम रहेंगे। सो, यहाँ पे हर मेजर स्केल का एक रिलेटिव माइनर भी होता है जिसमें हम इस Circle of 5th में minor scale को भी इंक्लूड करते हैं। सो, यहाँ पे एक बारी relative scale वाली चीट शीट मैं खोल लेता हूँ। सो, यहाँ पे आप ये देख सकते हो, यहाँ पे ये relative scales हैं। सो, यहाँ पे शार्प नोट्स पे है और यहाँ पे फ्लैट नोट्स पे है। आप यहाँ पे देख सकते हो सी के जो रिलेटिव माइनर है वो यहाँ पे ए माइनर है, सी शार्प का ए शार्प माइनर एंड इस टाइप से आगे सारे आपको रिलेटिव दे रखे हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, आपको जब minor scale पे वर्क करना है, आपका जो ट्रैक है वो minor scale पे है, सो आप इस तरीके से कर सकते हो। अब यहाँ पे आप कहोगे राइट हैंड साइड में Circle of 5th में तो कुछ आपको माइनर दिख नहीं रहा है, सो मैं एक इमेज ओपन करता हूँ और आपके सामने एंड वहाँ पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सो आपके सामने स्क्रीन पे ये इमेज है और इसको हम बोलते हैं कैमलॉट सिस्टम। ये बेसिकली मिक्स्ड इन की की वेबसाइट से मैंने लिया है, सो आप वहाँ पे भी जाके उनकी वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। प्लस ये सेम इमेज मैंने अपनी वेबसाइट पे भी डाली है, सो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। अब आप कहोगे सर यहाँ पे तो आपने हमें सी बताया था, सी मेजर, उसके बाद था जी और डी, अब लेकिन यहाँ पे तो डिफरेंट है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अगर आप आते हो सो ये देख सकते हो यहाँ पे है सी मेजर।
उसके बाद जी मेजर, डी मेजर। तो अगर हम यहाँ से उठा के इसको टॉप पे कर देंगे तब भी सर्कल तो सेम ही रहेगा ना, उसका फिफ्थ नोट ही आएगा। एंड यहाँ पे अब आपको समझना है माइनर से, सो माइनर से सी मेजर, तो यहाँ पे है ए माइनर, आप देख सकते हो। तो उसका अगर आपको कॉर्ड प्रोग्रेशन बनाना है फॉर एग्जांपल ए माइनर का, देन आप प्रोग्रेशन जो अपना ले सकते हो ए माइनर, देन उसके बाद ई माइनर या फिर मेजर भी आ सकता है, जिस टाइप से भी हो। सो एक बार एक काम करते हैं, मैं आपको बना के दिखाता हूँ ये। सो यहाँ पे मैं स्केल एक ले लेता हूँ, डी माइनर में ले लेता हूँ। सो डी माइनर कॉर्ड बनाते हैं जल्दी से। सो ये है डी माइनर, प्ले करते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या है, ए माइनर। अब हम ए कॉर्ड लगाएंगे, ए माइनर भी हो सकती है, मेजर भी हो सकती है। सो पहले माइनर लगा के देखते हैं। परफेक्ट साउंड कर रही है एकदम। देन उसके बाद ई माइनर। सो एक बारी प्ले करके देखते हैं। सो यहाँ पे जो ई कॉर्ड है वो काफ़ी नीचे को आ गई है, नीचे ऑक्टेव पे आ गई है। सो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये बीच वाला इसका नोट है जी, उसको हम ले जाएंगे ऊपर ऑक्टेव पे एंड अब प्ले करके सुनते हैं। सो आप देख सकते हो कॉर्ड अगेन कॉम्प्लीमेंट कर रही है। सो यहाँ पे जो हमारा स्केल है वो है माइनर। जब लास्ट मैंने आपको बताया था देन वहाँ पे मैंने मेजर स्केल लिया था। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, आप ये मत सोचना कि अगर एक मेजर स्केल है तो उसमें जो कॉर्ड्स आएंगी वो सारी मेजर होंगी, ऐसा नहीं है, उसमें माइनर कॉर्ड्स भी होंगी। इन द सेम वे अगर हमारे पास कोई minor scale है तो उसमें आप ऐसा मत समझना कि जो हमारे पास कॉर्ड्स आएंगी वो माइनर होंगी, वो माइनर और मेजर दोनों हो सकती हैं। सो यहाँ पे नेक्स्ट कॉर्ड पे चलते हैं, देखते हैं यहाँ पे कौन सी कॉर्ड है हमारे पास। सो है बी माइनर, तो बी माइनर लगाते हैं एक बारी। सो सुनते हैं एक बारी। अब आप यहाँ पे सुन सकते हो ये जो हमने बी माइनर लगाई है ये साउंड थोड़ा सा डिफरेंट कर रही है। सो इसका जो ऑक्टेव है थोड़ा सा किसी नोट का हमें चेंज करना पड़ेगा। सो देखते हैं एक बारी, मैं फर्स्ट नोट का देखता हूँ। परफेक्ट साउंड कर रही है। एंड आप इस तरीके से नोट्स के साथ प्ले भी कर सकते हो। यहाँ पे अगर मैं चाहूँ सो ये जो नोट है इसको मैं नीचे ले आता हूँ। ये अच्छा साउंड नहीं कर रहा है, इसको वापस ले जाते हैं। बी को देख लेता हूँ मैं नीचे।
ये अच्छा साउंड कर रहा है। सो ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का कॉर्ड प्रोग्रेशन बनाना चाहते हो। सो मेनली Relative Scale यही हुए। यहाँ पे मैं एक बार आपको चार्ट पे एक चीज़ और एक्सप्लेन कर देता हूँ। आपने scales और की सुना होगा। मैंने अभी तक आपसे स्केल के बारे में बात करी थी। स्केल को ही दूसरा नाम अगर हम बोलेंगे तो कीज बोलेंगे। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो सी मेजर, तो उसको एट बी। इसी टाइप से आपने डीजे सॉफ्टवेयर पे देखा होगा कई बार वर्चुअल डीजे पे या फिर सेराटो डीजे पे, रिकॉर्ड बॉक्स पे इस टाइप से आपको कीज़ दिखती हैं। सो आप वहाँ पे चेंज भी कर सकते हो, कीज़ से आप स्केल भी कर सकते हो। सो सिर्फ नाम अलग है लेकिन जो उसका काम है वो एकदम सेम है। सो इस टाइप से ये कैमलॉट व्हील होता है एंड ये मैं आपको डीजेइंग वाली वीडियोस में भी आगे बताऊंगा। सो I hope ये आप थोड़ा सा Relative Scale समझ गए होगे।
सो, अब बात करते हैं प्रो टिप की। सो, काफ़ी टाइम से मुझे कमेंट्स आ रहे हैं, सर मैशअप पे ट्यूटोरियल, मैशअप कैसे बनाएं, mashup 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 mashup. So mashup बनाने से पहले अगर आपने ये वाला वीडियो चेक कर लिया है ना, तो आपको मैशअप बनाने में काफ़ी ज़्यादा ही ईजी होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए खेल आसान होने वाला है अगर आपने ये वीडियो चेकआउट नहीं करा है। सो, आगे मैं आपको मैशअप के बारे में भी बताऊंगा, जिसमें एक नहीं दो नहीं काफ़ी सारे ट्रैक्स लेंगे, सात आठ ट्रैक्स लेंगे एंड उसका एक बनाएंगे मैशअप। सो I hope ये वाला वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है सो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, प्लस ये वीडियो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ सो that उनको भी कुछ नॉलेज मिल जाए। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट्स हैं या क्वेरीज हैं सो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझसे पूछ सकते हो। लेकिन यहाँ पे मुझे पता है कमेंट्स आने वाले हैं मैशअप मैशअप मैशअप। एनीवेज फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।